नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी नोली शो में तो दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर निकर कर सामने आई है और ये खबर किसी छोटे मोटे खबार या किसी वेबसाइट ने नहीं छापी ये खबर दी है सीधे चीन के सरकारी मीडिया या फिर चीन का मुखपत्र भी आप कह सकते हैं यानि कि जो चीनी सरकार कहना चाहती है वो इसी सरकारी मीडिया के थुरू कहलवाती है तो उसने ये खबर दी है और ये खबर सुनके पहली बार तो मैं भी शोक में था लेकिन जब मैंने डिटेल में पढ़ा तो और जानकार इसके बारे में मिली है जो मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में तो इस वीडियो में ये ज़्यादा वीडियो लंबी नी होने वाली चोटी सी वीडियो में आपको बहुत सारी इंफोर्मेशन देने वाला हूँ और ट्वीट में इसने क्या लिखा है वेबसाइट पर चापती है तो उसने ग्लोबल टाइमस ने पीपल डेली के हवाले से लिखा है कि उन्हें ख़बर मिली है कि पूर्वी थेटर कमांड के वांग हाई एर ग्रूप से जुड़े वे एक युवा पायरेक्टर जिनका नाम चेन शिहाओ ने अपने साथियों के साथ तालमेल बनाते हुए वीडियों के लड़ाक विमान राफेल को मार गिराया है और सिर्फ इतना ही नहीं उन्हें भी बताया कि इस दोरान चीनी सेना के किसी भी विमान को कोई नुकसान नीं पहुंचा है यह खबर सुनकर तो मैं भ फैंस की खबर आती हैं वह देखा लेकिन कहीं भी इसकी कोई खबर नहीं थी फिर मैंने सोचा कि शायद एक खबर अभी आई हो इसलिए मैंने ट्विटर अकाउंट भी चेक किये जो मतलब की हमारे एरफोर्स के थे वहावर भी कुछ नहीं मिला तो फिर मैंने दुबारा ग की ट्वीट किया जिसमें बताया कि भारत ने भारतिया राफेल सत्रा बार मार गिरा है उनके एक पाइलेट ने एक मोग ड्रिल में मोग ड्रिल क्या होता है आप इसे युद्यब्यास कह सकते हैं यानि कि एक चीन को शुद्र प्रोपगेंडा था और जो लोग मुझे इंस् संसनी फैलाने के लिए सब कुछ किया था लेकिन इससे एक बात तो स्पष्ट हो गई कि चीन कितना डरता है भारते राफेल से क्योंकि दुश्मन आपके उसी हत्यार को ज़्यादा बदनाम करेगा जिससे वो सबसे ज़्यादा डरता हो राफेल को बदनाम करने कुशिश ग किलाव ताकि इनका सही परबंद भारत कर सके दोस्तों फिलाल तो इस खबर से लेटेट इतनी अपडेट्स चैसे में जो कुछ और अपडेट्स ही में आपको सुचित कर दूँगा तो आप चैनल को सबस्क्राइब काना मत बूलेगा इसी बुस्सरी डिफेंस, फरन पॉलि और से यूर फान से टिट वीडियो के लिए थाकि राइस्ट वीडियो गया थाक्यों शवाचिक वीडियो